नमस्ते चात्रों, यूटूब चैनल इंडिया ओल्डेज में आपका स्वागत है आज हम इस वीडियो में असो के लगुश्थम लेक यूँ उसके गुफा भी लेकों के बारे में पढ़ेंगे और यदि आप लोगों ने हमारी यूटूब चैनल इंडिया ओल्डेज को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें यहाँ पर आपको इतिहास विशय से संबंदित जो भी परीक्षाई हैं उनसे संबंदित महत्तोपून बाते आपको मिलेंगी यह वीडियो बहुत ही महत्तोपून है क्योंकि एक नेक उसनिया से पक्का ही पक्का आता है तो देखेगा असोग के जो अभी लेख हैं जो उसके जो व्रहत सिला लेख हैं लगू सिला लेख हैं इन सब के बारे में हमने पढ़ा अब हम पढ़ेंगे गुफावी लेखों के बारे में तो देखेगा पढ़ते हैं असोग के लगू स्थमलेग एम गुफावी लेग मौरे सासक असोग के लगू स्थमलेग असोग की राज के गोशने जिन स्थम्बों पर उतकिन है उन्हें साधारन तोर से लगू स्थमलेग कहा जाता है तो मौर्य सासक जो असोख है उसकी राज के गोशने जिन इस्तुमबों पर लिखी गई हैं उतकीन की गई हैं उन्हें ही हम साधान तोर से लगूश् थमले की कह सकते हैं उनको लगुस्तम लेग निम लिखी दे स्थानों से प्राप्थ हैं कौन-कौन से सांची जो राय सेंजिला मध्य परदेश में है सारनात वारान सी उत्तर परदेश में है कोसांबी लहबाद के समीब रुमिन देई नेपाल की तरही में इस्थित निगलिवा या निगली सागर जो ये नेपाल की तरही में स्थित है तो जो लगुस्तम लेख है वो कौन-कौन से स्थानों से मिले हैं सांची, सारनात, कोसांबी, रुमिन देई और निगलिवा सांची सारनात के लगुस्तम लेख में असोग अपने महमात्रों को संग भेद रोकने का आदेश देता है कोसाम्बी तथा प्रियाग के स्थम्बों में असोग को रानी करुवा की द्वारा दान दिये जाने का उलेख है इसे रानी का अभिलेख भी कहा जाता है ठीक है? लगुस्तमलेखों में रूमिन देई परग्यापन कई द्रिष्टियों से महत्तोपुन है इसलिए कि खोज फ्यूरर ने की थथा जार्ज ब्यूलर ने इसे अनुवाद सहित इपिया ग्राफिया इंडिका के पांचवे खंड में प्रकासित किया इसके अनुशार अपने अभिसेक के बीश्वे वर्स बाद देवताओं का प्रिये राजा प्रिये दर्शी स्वेम यहां आया तथा उसने पूजा की क्योंकि यहां साक्य मुनि बुद्ध का जनम स्थलने था अतहे उसने वहां बहुत बड़ी पत्थर की दिवार बनवाई तता एक इस्तंब इस्तापित किया क्योंकि यहां बुद्ध का जनम हुआ था अतहे लुम्बिनी गाउं का धार्मिक कर जो बली नामक कर था उसे माफ कर दिया गया पाली साहिते तता भरहुत लेखों में साके मुनि के अतिरिक्त पांच पूर्वे बुद्धों का उलेख मिलता है विपसी वेस्भूना कुकुसद क्रकचंद तता कोगा गमन अर्थात कर निक मुनि असोग के पहले से ही इनके संबान में स्तूप निर्मान की प्रमपरा थी ठीक है अब देखेगा असोग के गुफा बिलेख तो दक्सिनी बिहार के गया जिल्ले में इस्तित बराबर नामक पाहडी की तीन गुफाओं की दिवारों पर असोग के लेक उतकिन मिले हैं इनमें सोग द्वारा आजिवक संपर्दा के साधूं के निवास के लिए गुःदान में दिये जाने का विवरण मिलता है ये सभी सिल अबिलेख प्राकरत भासा में ब्राहमी लिपी में लिखे गए हैं तो जो गुःदा गुफा जो अबिलेख है वो प्राकरत भासा में तता ब्राहमी लिपी में लिखे गए हैं केवल दो अभी लेखों सहाबाजगडी तता मान सहरा की लिपी ब्राहमी नवकर खरोस्टी है तो सहाबाजगडी और मान सहरा जो गुफा भी लेख हैं उनकी लिपी है वो ब्राहमी नवकर खरोस्टी लिपी है ये दाइं से बाइं और लिखी गई है इन लेखों के अलावा तकसिला से अरामेइक लिपी में लिखा गया है एक भगन अभिलेग कंदहार के पास सरेकुना नामक स्थान से युनानी तथा अरामेइक लिपियों में लिखा गया है द्विभासे काबुल नदी के बाएं किनारे पर जलालाबाद के उपर इस्तित लगमान नामक स्थान से अरामेईक लिपी में लिखा गया असोका अभिलेग प्राप्ते हुआ है बराबर पहाडी गुफा अभिलेग जो गया बिहार में इस्तित है इसकी खोज हेरिंग्टन ने 1725 इस्वि में की थी यहां पर कुल चार पहाडी हैं जिन में से तीन असोक जता एक दसरत मुर्य ने बनवाई थी ठीक है असोक के तीन पहाडी बनवाकर आजविकों को दान में दी थी जो निमन लिखी थे हैं कान चोपर गुफा सुदामा गुफा विश्व जोपडी गुफा यह असोक ने बनवाई थी लोमस रिशी की गुफा दसरत द्वारा बनवाई गई तता आजविकों को दान में दी गई तो कर्ण, चोपर, सुदामा, विश्वा, जोपडी ये तो असोक ने बनवाई और लोमस रिशी की गुफा ये दसरत ने बनवाई थी नागारजुनी पहाडी गुफा अभिलेग ये गया बिहार में है दसरत द्वारा बनाई गी तथा आजीकों को दान में दी गी यहां के लोगों ने इसका नाम गोपी का, वर्निये का, व्यहिप का दे दिया तो जो दसरत उसने लोमस रिशी की गुफा और नागुर्जुनी पहाडी गुफा बनवाई थी इस वीडियो में हमने असोक द्वारा बनाईगी जो गुफा बिलेग है उनके बारे में इंपोर्टेट जानकर रिप्राप्त की हमारा वीडियो अंतक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद